Difference between sleet and hail in Hindi Sleet और hail के बीच मुख्य अंतर उनके निर्मान की प्रक्रिया और आकार में होता है Sleet छोटे बर्फ के कण होते हैं, जो ठंडी बारिश के समय बनते हैं यह तब होता है, जब बारिश की बूंदे जमीन पर गिरने से पहले ठंडे वायू मंदल से गुजरती हैं और जम जाती हैं Sleet आम तोर पर छोटे और चिकने कण होते हैं, जो ठोस लेकिन बर्फीले होते हैं यहां हलका होता है और आम तोर पर कम नुकसान करता है Sleet सर्दियों के मौसम में सामान्यतह पाया जाता है हेल या ओले बड़े, ठोस बर्फ के गोले होते हैं, जो गरज वाले बादलों, ठंडर स्टॉर्म के दौरान बनते हैं जब पानी की बूंदे उपर उठते हुए ठंडी उचाईों में जम जाती हैं और बार-बार बादल के अंदर उपर नीचे होती हैं, तो उनकी परते जमती जाती हैं और ओले का आकार बढ़ता है हेल आकार में बड़े होते हैं और यहां फसलों, वाहनों और संपत्ती को गंभीर नुकसान पहुचा सकते हैं संक्षेप में स्लीट छोटे और सर्दी के समय होते हैं जबकि हेल बड़े और गरज के दौरान बनते हैं ऐसी और इंफॉर्मिटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें